नमस्ते, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? मैं रूबी अपने यूट्यूब चैनल gaon ki Manshi में आप सभी का बहुत बहुत ज़्यादा स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और यहाँ पे देखिए सुबह के अभी बजने वाले हैं साढ़े सात, मतलब सात बजे हैं और मैं हो रही हूँ तैयार। मेरा जो सुबह का रूटीन था, मतलब सुबह उठ के खाना बनाने तक का जो रूटीन था वो मैंने सारे कर लिए हैं। और कुछ लोग बोलते भी हैं कि दीदी आप इतने सारे काम कैसे कर लेते हो, कहाँ से लाते हो इतनी सारी एनर्जी, चार चार छोटे छोटे बच्चों को संभालते हुए इतने सारे घर के काम करती हैं, वीडियो के काम करती हैं, तो कहाँ से आपको मिलती है ताकत, कहाँ से इतनी एनर्जी मिलती है, क्या खाती हो आप? <laughs> मतलब बहुत सारे सवाल। और कल के मेरी वीडियो का जो कमेंट बॉक्स है ना वो ऑफ था, शायद बच्चों की वजह से मैट फॉर किड्स में चला गया था मेरा वो वाला वीडियो, तो ऐसा था। और ये कल आया था भाई, तो ये वाली क्लिप मैंने आ, ले ली थी। तो सबके लिए अलग-अलग लेके आता है भाई, मतलब वो जब भी आता है तो सबको ध्यान में रखते हैं, बच्चों के लिए बच्चों की पसंद की चीज़ें लाते हैं, हम लोगों के लिए अलग से, मतलब मेरे लिए अलग से लाता है, हम लोगों के लिए <laughs> क्या, तो बच्चों के लिए लेके आए थे रबड़ी और मेरे लिए लेके आए थे प्याज वाली कचौरियाँ। आ, ये प्याज वाली कचौरियाँ कहाँ, झारखंड या कहाँ की भाई ने बताई थी, फेमस है, जो पता होगा आप सभी को, मुझे याद नहीं है, मुझे भी पता है लेकिन याद अभी नहीं आ रहा है। तो देखिए जब हम
तो देखिए अभी मैं हो चुकी हूँ रेडी निकलने के लिए और सुबह के अभी बज गई हैं साढ़े सात। भाई आया था कल शाम को, तो मैंने खाना वाना बना के पूरा कंप्लीट कर लिया है, क्योंकि भाई खा के खाना फिर अपने काम पे जाता है इधर से। तो सुबह से उठी मैं बनाई हूँ दाल चावल सब्जी रोटी और सलाद बनाए थे और दही शाम को मैंने जमाई थी तो वो है, तो यही सब लोग साथ में खाएंगे अभी इसके पापा और बच्चे। मैं तो अभी खाऊंगी नहीं, मैंने अभी चाय तक नहीं किया, नहाया है, पूजा पाठ की, क्योंकि अभी मुझे नहीं खाना चाहिए, ना चाय पीना चाहिए, ना खाना चाहिए। जा रही हूँ मैं दुर्गा माता की पूजा में और <clears throat> वहाँ से आऊँगी फिर आप सभी से बातें करूँगी। थोड़ा सा मैंने कहा आप सभी से बातें कर लूँ, सुबह से जब से उठी आप सभी से बातें नहीं कर पाई हूँ। हालांकि आज मुझे लेट हो गया था, साढ़े पाँच, साढ़े पाँच बजे के बाद उठी हूँ, मतलब पाँच चालीस पे शायद मैं उठी हूँ, फिर भी मैंने फटाफट सारे काम मैंने निपटा लिए हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि बाबू उठ जाता है तो नहीं कर पाती, वो सो रहा था आराम से, अभी अभी उसको सबने उठाया, फिर आया वहाँ से उठ के आया, फिर बिस्किट खाया।
मन में अगर कुछ करने की चाह हो तो फिर रास्ते तो निकाल ही लेता है खुद ही इंसान। जिस प्रकार पानी बहता बहते अपना रास्ता बना लेता है, उसे किसी के सहारे की ज़रूरत नहीं पड़ती है। उसी प्रकार इंसान भी है, अगर वो चाहे तो मतलब वो लेडीज़ हो, मैं ख़ास तौर पे ये बात लेडीज़ के लिए बोलना चाहती हूँ कि जैसे कोई लेडीज़ अपने आप को खुद को इतना ज़्यादा मजबूर समझती है, कुछ कर नहीं पाती है तो अकेला सा लगता है कि हम कुछ टाइम पहले मुझे भी बहुत ज़्यादा अकेला सा मैं महसूस करती थी। जब यूट्यूब पे मेरी फैमिली नहीं हुई थी, जब आप सभी का सपोर्ट नहीं मुझे मिल रहा था, प्यार नहीं मिल रहा था, उस समय मैं बहुत ज़्यादा उदास रहती थी। तो मुझे ऐसा लगता था कोई है ही नहीं मुझे प्यार करने वाला, मुझे सहारा देने वाला कोई है ही नहीं। तो उन सब के लिए मैं बोल रही हूँ कि हमारा जो काम है मेहनत करना, वो हम करते रहेंगे, बाकी हम माता रानी के ऊपर छोड़ देंगे, भगवान के भरोसे छोड़ देंगे कि हे माता रानी, हे भगवान, हम कर रहे हैं अपना कर्म, आप देखते रहिएगा, हमसे जो भूल चूक हो रही है उसे माफ़ करिएगा और हमारे मेहनत को देखिएगा और हम जो रातों दिन मेहनत करते हैं उसको देखिएगा, तो कहीं ना कहीं रास्ता बन ही जाता है हम अगर मेहनत करते रहे तो।
नहीं घोषित नहीं। गाड़ी गाड़ी गिर जाएगा। दो दो कटवा लेके आएगा।
कहते हैं ना कि हम कर्म करना अपने हाथ में है, बाकी सब ऊपर वाले के हाथ में छोड़ दो। तो काम करना अपना काम है, करते रहेंगे करते रहेंगे करते रहेंगे, जब उनको लगेगा ठीक, क्योंकि सब कुछ हमारे हिसाब से नहीं होता है, जब उनको लगेगा ठीक तभी वो करेंगे जो करना होगा उन्हें, क्योंकि हम इंसान हैं, हमें आता ही क्या है, हमें समझ, हम जानते ही क्या हैं, जो ठीक लगता है उनको, ऊपर वाले को, वही वो करते हैं हमारे लिए, जो अच्छा होता है वही वो करते हैं। तो मैंने तो मेरी सारी चिंताएँ दे दी हैं उनको और अब मैं इतनी टेंशन नहीं लेती। पहले मैं बहुत ज़्यादा टेंशन लिया करती थी, मतलब धीरे धीरे जैसे मैं डिप्रेशन में जाने लग गई थी, ऐसा हो रहा था मेरे साथ। मुझे कुछ दिन पहले, लेकिन अभी मैं ठीक हूँ। लेकिन हाँ, मेरे से कुछ लोग बोलते दीदी आप इतनी पतली कैसे हो गई हैं, मतलब आपने अपना वेट लॉस कैसे किया है, कैसे पतली हो गई, प्लीज़ हमें भी बताइए पतले होने का राज। <laughs> मुझे हँसी आ जाती है। तो देखिए मैंने कोई का कुछ किया नहीं है पतले होने के लिए, क्योंकि डिलीवरी के बाद मैं बहुत ज़्यादा मोटी हो गई थी। देखा ही होगा आप सभी ने, जो भाई बहन मेरे से पहले से जुड़े ना, उन्हें पता होगा कि डिलीवरी के बाद, अच्छा चलिए मैं बात बहुत सारी कर ली, बताई नहीं आप सभी को मैं गई कहाँ थी। तो देखिए मैं गई थी औसान माई की पूजा में और वहाँ की मैंने थोड़ी सी क्लिप आप सभी को दिखाई, पूरी क्लिप नहीं दिखाई है, जाते टाइम का दिखाई और थोड़ा सा वहाँ का क्लिप दिखाई। फिर मैं कैमरा मेरे पास नहीं रखी थी, मेरी बेटी साथ में गई थी, वो लेके कैमरा चली आई थी।
और पूजा पाठ में मैं बैठी थी तो फिर मुझे पूजा पाठ में अच्छा लगता है मुझे पूजा पाठ करना, मुझे उन माता रानी में ध्यान लगाना मतलब मन को शांति मिलती है, मुझे अच्छा लगता है। तो मैं वहीं पे थी और मेरी बिटिया रानी कैमरा लेके चली आई थी तो मैं आ गई हूँ घर। और जब हम घर से कहीं निकल जाते हैं मतलब मेरे साथ तो अक्सर अक्सर नहीं होता ही होता है, हर दिन होता है, हर दिन। जैसे मैं दोपहर में कभी सो गई तो जब मैं उठूँगी एक दो घंटे बाद मतलब जितने भी टाइम में सोई तो पूरे घर में सामान बिखरा हुआ मिलेगा, बिस्तर उजड़ा हुआ मिलेगा, चद्दर हटे हुए मिलेंगे, सोफ़ा बिगड़ा हुआ मिलेगा, घर में इतने कचड़े हो जाएँगे, गंदगी कर देंगे। बच्चे मेरे ऐसे करते हैं और सारे छोटे हैं, लेकिन फिर भी माँ ही समझदार है। जैसे मैं उसको बोल देती हूँ कि मेरा जैसे काम करने का मन नहीं है, फिर मुझे ठीक नहीं लग रहा है, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, तो मैं बोलूँगी बेटा थोड़ा झाड़ू लगा दो। तो माँ ही मेरी थोड़ी सी हेल्प कर देती है, झाड़ू लगा देती है, वो भी बहुत अच्छे से लगाती है। जब उसका मन होता है तो <laughs> अगर उसका मन नहीं होता है तो झाड़ू लेगी, जिस जो जो पन्नी वगैरह पड़े रहेंगे उसी को मार के और हाथों से फेंक के चल देगी। अगर उसका मन रहेगा तो बहुत अच्छे से बिस्तर भी बना देती है, बेड भी सजा देती है, सोफ़ा वगैरह सब भी ठीक करके अच्छे से लगा देती है झाड़ू। लेकिन कभी कभी उसका मन नहीं होता है तो वो ऐसे करती है। वहाँ से आने के बाद मतलब पूरा घर गंदा पड़ा था, सब ऐसे मस्ती कर करके मतलब जैसे घर से मैं चली गई ना तो चूहा जैसे घर में अकेला नहीं मतलब उसको लगता है कि अब घर में कोई है ही नहीं, हमारा ही राज है तो कुछ भी हम कर सकते हैं। वैसे मेरे बच्चे हैं, जब मैं कहीं चली जाती हूँ तो वो लोग चूहा चूहिया बन जाती हैं और पूरे घर में ना उपद्दर मचा के रख देती है, घर में ऐसे छीछा लेदर कर देती हैं, ऐसा करती हैं। और फिर बर्तन सारे पड़े थे और कहीं जब मैं मतलब कहीं दो चार घंटे के लिए हट जाती हूँ घर से ना तो मेरे लिए काम बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि जब रूटीन के हिसाब से काम नहीं चलता है, आजकल काम नहीं हो पाता है और आजकल इतनी ज़्यादा धूप होती है, इतनी धूप होती है ना, फिर धूप में बहुत जल्दी आलस आने लगता है और काम करने का मन नहीं करता है। तो इसलिए और थोड़ा सा मुझे आलस आ रहा था, मैं वहाँ से आई तो पूरा घर का काम पड़ा था और मुझे जब मतलब एक बर्तन अगर दिख गए कि पड़े हैं सूखे सूखे तो मुझे बुखार आ जाता है देख के। घर अगर गंदा है तो उसे भी देख के मुझे बुखार आ जाता है। मतलब मैं कहीं से आती हूँ तो फिर तुरंत ही लग जाती हूँ घर की साफ़ सफाई, पहले साफ़ कर लूँ तो मेरे मन को भी, मेरा मन साफ़ साफ़ लगने लगता है और मैं, मुझे ठीक लगने लगता है कि अभी मैं ठीक हो गई हूँ। पहले देखते ही बीमार पड़ जाती हूँ, फिर साफ़ सफाई करके ठीक हो जाती हूँ, फिर आराम से मैं बैठती हूँ, वरना मुझे बैठा नहीं जाता है मुझसे कि मैं बैठ जाऊँ। वहाँ से आई प्रसाद लेके तो फिर ये सो रहे थे, बाबू को लेके ये लेटे हुए थे और इन्होंने बाबू को भी नहीं नहलाया था। और मैं वहाँ से आई बारह बजे, आठ बजे गई और वहाँ से आई बारह बजे। टाइम लग गया था पूजा पाठ करने में। फिर वहाँ से फिर बाबू को घर की पहले साफ़ सफाई की, उसको मैं नहलाई एक बजे बाबू को। आज वैसे मैं डेली कभी दस, साढ़े दस ऐसे नहला देती हूँ। आज उसका थोड़ा सा मुझे लगा कहीं उसको फीवर ना आ जाए और सर्दी जुकाम ना हो जाए क्योंकि उसे बुखार आ चुका है और उसकी मतलब पेट में भी दर्द हो रहा था बार बार वो लेटरिन कर रहा था। उसकी तबीयत ख़राब हो चुकी थी पहले ही तो फिर मैंने सोचा कहीं से बुखार ना आ जाए, लेकिन जब मैं उसे नहला नहीं रही थी तो वो चिड़चिड़ा रहा था मतलब उसे रोज़ रोज़ डेली आदत पड़ जाती है ना, नहाने के बाद बच्चे खूब सुकून से सोते हैं, वैसे ही उसकी आदत पड़ गई थी। और यहाँ पे देखिए हमारा गरीबी में जो कहते हैं ना कि गरीबी में आटा गीला हो गया तो वही हमारे साथ भी अभी चल रहा है। मतलब जब घर में दिक्कत होती है तो हर चीज़ बिगड़ती रहती है, हर चीज़ बिगड़ती रहती है। कहीं कुछ ख़त्म होता है, कहीं कुछ बिगड़ती है, ऐसा होता रहता है घर में। तो जो हमारा पंखा था ना, वो आज दोपहर से ही पता नहीं कैसे अजीब सी इसकी आवाज़ें आ रही थी और फिर बोलते बोलते अचानक से ये बंद हो गया। तो मैं बर्तन ही धो रही थी तभी बंद हो गया। फिर मैंने इन्हें बोला कि देखिए पता नहीं कैसे बंद हो गया है पंखा, क्योंकि अगर पंखा नहीं रहेगा तो फिर हम लोगों का काम बिल्कुल नहीं चल पाएगा, फिर अंदर मैं रह नहीं पाऊँगी। तो इन्होंने कहा रहने दो, कल खोलूँगा सुबह और फिर दोपहर में ले जाऊँगा बनवाने के लिए। मैंने कहा सुबह क्यों खोलेंगे, अभी खोल लीजिए ना, अभी तो ठीक है, ठंडा मौसम है, दोपहर के टाइम पे गर्मी रहती है और अभी पाँच बज गए हैं तो खोल लीजिए, ले जाके दिखा दीजिए, नहीं तो पंखा नहीं रहेगा तो फिर हम तो ऐसे ही रह जाएँगे। आप उनका क्या, वो तो अपना बाहर आराम से बैठ के आएँगे, हम लोग तो अंदर ऐसे ही और इतनी गर्म में परेशान हो जाएँगे। तो फिर इन्होंने कहा चलो ठीक है, अच्छा खोल देती हूँ, खोल देते हैं, नहीं तो सही बात है कल दोपहर में सुबह खोलूँगा, दोपहर में ले जाऊँगा, फिर शाम को बांधूँगा तो पूरा दिन चला जाएगा। तो फिर ये ले गए खोल के आ, और ये पंखुड़ी ना मुझे बोले थे साफ़ कर दीजिएगा, मैंने देखा तो बाप रे इतनी मिट्टी जमी हुई थी और मैं ना इसे साफ़ ही नहीं कर पाती हूँ ऐसे कभी। अच्छा होता कि मैं इसे कभी कभी साफ़ कर दिया करती, लेकिन वहाँ पे मैं पहुँच ही नहीं पाती। मैं सोचती हूँ सब लोग कैसे अपना फ़ैन साफ़ करते हैं, इतनी गंदगी रहती है। शायद टाड़ पे चढ़ के साफ़ करूँ तो हो जाएगा, लेकिन मुझे डर लगता है कहीं मैं गिर ना जाऊँ। कितना गंदा हो गया था। फिर मैंने इसे धो, पहले मैं पोछा लगा रही थी, इतनी मिट्टी जमी थी, मैं इसे धो डाली। मैंने कहा लाओ धो ही डालती हूँ, इसमें क्या है, मोटर वगैरह इसकी कुछ है ही नहीं, जो बनने वाली चीज़ थी वो तो ये लेके चले गए हैं। तो इसलिए मैं इसे धो के एकदम साफ़ कर दी हूँ, लेकिन इसे मैं अभी कपड़े से पोछूँगी, नहीं तो क्या पता कि ये गए हैं शायद लेके ही साथ में आ जाए बनवा के, तो फिर बांधेंगे तो इसमें पानी रह जाएगा ना, तो फिर ठीक नहीं रहेगा। मैं अपनी तरफ से जो करना है वो करके रख दे रही हूँ, क्योंकि बांधने का काम इनका है, ये जाने इनका काम जाने, मुझे ये सब करना बिल्कुल भी नहीं आता। जो मेरा काम है वो मैंने कर दिया है। <clears throat> और ये यहाँ पे मैंने मेरे बर्तन भी साफ़ कर लिए हैं, घर भी साफ़ कर दिए हैं, सारा मेरा जो काम था वो हो चुका है। इस पंखुड़ी को मैं ले जाके रखूँगी वो वाले रूम में सोफ़े के नीचे, क्योंकि ये वाले रूम में हम लोग हर वक्त रहते हैं, उसमें थोड़ा सा कम बच्चे जाते हैं, जब लिखना पढ़ना होता है तभी ये लोग पंखे के पंखुड़ी को टेढ़ा कर देंगे, इसीलिए। और आज के ब्लॉग को ख़त्म करती हूँ, मिलती हूँ कल के नए ब्लॉग में। Bye bye.